हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में बिहार दरोगा के लिए टेस्ट लगाने वाले हैं। आप में से जो भी लोग नए हैं, दरोगा का प्रैक्टिस सेट है उसे आकर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना हुआ है। अगर आपको और इन सब क्वेश्चंस पे पकड़ बनाना हो, एन सी ई आर टी सार संग्रह विथ टेस्ट सीरीज करके एक प्लेलिस्ट है, आप लोग उसे ज़रूर चेक कर लीजिएगा। क्लास को देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। नंबर फर्स्ट है, कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है? ऑप्शन आपको सी बताना है, उपनिषद। ध्यान रखिएगा, प्राचीन भारतीय ग्रंथ अगर पूछेगा दार्शनिक ग्रंथ के रूप में उपनिषद है। अगर पूछेगा कि बताइए टोटल उपनिषदों की संख्या कितनी है, 108 आपको बता देना है। इसमें से पूछता है प्रमाणिक कितना है, तो 13 को प्रमाणिक माना गया है। प्रमाणिक अगर पूछेगा आपको 13 यानी कि 13 प्रमाणिक है, यह बता दीजिएगा। अगर पूछेगा कि भारत का जो राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है सत्यमेव जयते, यह कहाँ से लिया गया है, तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ध्यान रखिएगा। नंबर सेकेंड है, एक्स बायोलॉजी एक विज्ञान है जिसका संबंध है, ऑप्शन आपको बी बता देना है, अन्य ग्रहों में जीवन के साथ ये संबंध है। किसका? एक्स एक्सोबायोलॉजी करके होता है, इसका संबंध रहता है, ठीक है। नंबर थर्ड है, मांग का नियम किस पर आधारित है? ऑप्शन ए राइट आंसर, उपभोक्ता की प्राथमिकता पर आधारित होता है मांग का नियम। नंबर फोर, यह सवाल आप लोगों के लिए है, कमेंट करके राइट आंसर पता हो तो बताइएगा। वयस्कों में खाली पेट रुधिर ग्लूकोज स्तर कितना होता है, यह आपको बताना है। नेक्स्ट क्लास में इसका आंसर देखेंगे। नंबर फाइव, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर आपको बताना है ग्लैंड यानी कि स्विट्जरलैंड में है। एक सवाल का जवाब आप लोग जरूर कमेंट करके कम से कम बता दिया करें। नंबर सिक्स है, रामनाथ कोविंद को भारत के कितनेवें नंबर के राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए थे? हुए थे, ध्यान रखिएगा इस सवाल पे, चौदहवें थे। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। अभी भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में आपको पता है द्रौपदी मुर्मू जी हैं। नंबर सेवन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों को ग्राम पंचायत के निर्देश का गठन दे गठन करने का निर्देश देता है? ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पर डी बता देना है, अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश दिया गया है। नंबर एट है, भारत के महान्यायवादी को कहाँ पर सुनवाई करने का अधिकार होता है? ऑप्शन नंबर ए, भारत का कोई भी विधि न्यायालय में करने का अधिकार दिया गया, जिसे आप अटॉर्नी जनरल के नाम से जानते हो। नंबर नाइन है, प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी बताएं कहाँ पर थी? ऑप्शन नंबर आपका बी राइट आंसर, उरायूर आपको बताना होता है।
प्राचीन चोल साम्राज्य की राजधानी आपको उरायूर बताना है। उससे पहले का नाम उसका ना प्राचीन नाम जो है ये तिरुचिरापल्ली करके था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन आपको बताना है, दिल्ली के सुल्तान के वंश को कालक्रम में व्यवस्थित करिए, सही सिस्टम में कौन सा होगा? सबसे पहले गुलाम वंश, फिर आएगा आपका खिलजी वंश, गुलाम है खिलजी है, इसके बाद आएगा तुगलक और फिर आएगा सैयद वंश। सही जवाब है। पीछे वाले क्लास में आप लोगों को टाइमिंग बेस का बता दिया गया था किस किस समय में कौन कौन रहे थे। वह नदी जो कोरोमंडल तट पर डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, option number D right answer Narmada. निम्न में से कौन सा भारत का जैव रिजर्व नहीं है? Option number B right answer Konkan नहीं है। ट्वेल्व का बी राइट आंसर। मानस, दिहांग दिबांग और मन्नार की खाड़ी भारत का ये जैव रिजर्व के रूप में है। दक्षिण अमेरिका के शीत शीतोष्ण घास स्थलों को क्या कहते हैं? Option number B right answer है पंपास कहा जाता है। नंबर फोर्टीन है, सत्य की खोज में बुद्ध को किस स्थान पर पीपल के एक वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ था? बोध गया में हुआ था। ऑप्शन आपका सी राइट आंसर है। पैंतीस वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा की रात को पीपल वृक्ष के नीचे नीचे जो है इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ब्रिटिश शासन के दौरान तात्कालिक मद्रास प्रेसिडेंसी में रैयतवारी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? Option number D Thomas Munro right answer. निम्न में से कौन सा व्यक्ति इटली के एकीकरण से संबंधित नहीं था? मैजनी था, कैवूर था और गैरीबाल्डी भी था, मुसोलिनी नहीं था। नंबर सिक्सटीन का आपको ध्यान रखना है। बृहत्तर ग्रेटर, बृहत्तर मतलब ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम बताइए क्या है? Himadri. Option B right answer. ज्वालामुखी के कप आकार के मुख को क्या कहते हैं? Crater. Option D right answer. दुग्धजनक हार्मोन का स्राव कहाँ पर होता है? Option number A right answer Piyush ग्रंथि में। वह जीव कौन सा है जो वायु प्रदूषण को मॉनिटर करता है? Lichen. Option C right answer. रक्त के थक्का बनने के लिए निम्न में से कौन से विटामिन की आवश्यकता होती है? विटामिन के की, ए राइट आंसर। स्वपोषित थैलोफाइटो वाले क्लोरोफिल को क्या कहते हैं? ऑप्शन बी राइट आंसर शैवाल कहा जाता है। अप्रत्यक्ष कर से क्या आशय है?
इसका मतलब करदाता और सरकार के बीच कर के संदर्भ में कोई सीधा संबंध न हो। ये आपका राइट आंसर। एशिया तथा उत्तरी अमेरिका किसके द्वारा पृथक होते हैं? बेरिंग जल डमरू मध्य के द्वारा। एशिया और उत्तरी अमेरिका पूछेगा, ऑप्शन नंबर डी बताना है, बेरिंग जल डमरू मध्य के द्वारा अलग होता है। प्रकाशानुवर्ती संचलन किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? ऑक्सीन के द्वारा, ऑप्शन बी राइट आंसर। निम्न में से कौन सा एक कार्बनिक जैव उर्वरक है? Option A right answer, vermi compost आपका सही जवाब। पूछेगा निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्बनिक जैव उर्वरक है, तो वर्मी कंपोस्ट आपको बताना होता है। यहाँ पे कीट रोगवाहकों का सूची मैच करिए, किसके द्वारा क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए पर ध्यान दीजिए, ए का फोर आपका, क्योंकि ना एली एनोफिलीज मादा की वजह से मच्छर होता है, क्यूलेक्स की वजह से क्या होता है, फाइलेरियासिस होता है, रेत मक्खी की वजह से कालाजार और सीसी मक्खी की वजह से काटने की वजह से नींद वाली बीमारी आती, नींद की बीमारी होती है। एक श्वेत श्वेत तथा चिकनी सतह कैसी होती है? ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर, एक श्वेत तथा चिकनी सतह पूछेगा, ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक होती है, सी राइट आंसर है। 1831 ईस्वी में एक कोशिका में केंद्रक की खोज किसने किया था? रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा, ए राइट आंसर। पी तथा एन प्रकार के दो अर्धचालक जब संपर्क में लाए जाते हैं तो वे जो पी एन संधि बनाते हैं वह किस रूप में कार्य करती है? Option number D right answer, दृष्टकारी रूप में कार्य करती है। टेबल शर्करा किस प्रकार की शर्करा है? सुक्रोज, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सुक्रोज वह कार्बनिक यौगिक होता है ना जिसे आप टेबल शर्करा के नाम से जानते हो। इसका स्वाद मीठा होता है तथा अणु, इसका अगर पूछ ले कि अणुसूत्र C twelve H twenty two O eleven आपको बताना होता है। विद्युत तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? Nichrome, option D right answer. आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता कौन माना जाता है? Option number B John Dalton. Chlorophyll में का, क्या पाया जाता है बताएं? ऑप्शन नंबर सी मैग्नीशियम होता है। किसी औद्योगिक क्षेत्र में अम्लीय वर्षा किस गैस के कारण होती है? Option D right answer sulphur dioxide की वजह से। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? Option B right answer logo.
एक स्वहव्य कह रहा है कि निजी कंप्यूटर जो आपकी गोद में रखने लायक होता हो क्या कहलाता है? लैपटॉप को नोटबुक कंप्यूटर भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे थर्टी सेवन का भी ध्यान रखिएगा, नोटबुक कंप्यूटर आप कहते हो। कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्न में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है, किसका है यह बताइए। ऑप्शन नंबर सी कोडांतरण से मशीन तक का राइट आंसर होगा। वयस्क मानव में रुधिर की सामान्य मात्रा होती है। Option number C right answer पाँच लीटर। पर्यावरणीय जागरूकता के अंग्रेजी अक्षर पी से आरंभ होने वाले प्रसिद्ध तीन शब्द कौन से हैं? पॉपुलेशन, पावर्टी और पॉल्यूशन सही जवाब है। समुद्र की गहराई मापने और जल के भीतर पहाड़ियाँ, घाटियाँ, पनडुब्बियाँ, हिमशैलों तथा डूबे जहाज की स्थिति निश्चित करने में प्रयुक्त की जा रही है जो तकनीक, वह कौन सी है? सोनार तकनीक। Option C right answer. क्षुद्र ग्रह सूर्य के चारों ओर किनके बीच चक्कर लगाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच। 42 का बी आपका राइट आंसर है। सर्वोच्च न्यायालय, निर्वाचन आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक महालेखा परीक्षक का कार्यालय जैसी संस्थाओं में एक लक्षण समान है, वह क्या है? ऑप्शन नंबर डी, ये सारे क्या हैं? संवैधानिक संस्थाएं हैं। राज्य की विधान परिषद के कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं बताएं। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर B right answer, one by third चुने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी उपन्यास भारत के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बनी थी? Option number C right answer, Anand Math. Buddha का केंद्र, माफ कीजिएगा, बुद्धि का केंद्र है, स्थित है कहाँ पर? प्रमस्तिष्क में होता है बुद्धि का केंद्र। Option A right answer. बताइए इनमें से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? ऑप्शन सी उपराष्ट्रपति की नियुक्ति उनके द्वारा नहीं किया जाता है। बाद बाकी सभी का, राज्यपाल का, उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के मुख्य और अन्य न्यायाधीश का, फिर आपका सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य और अन्य न्यायाधीश का नियुक्ति करते हैं। कैल्शियस एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर बी सीमेंट होता है। दक्षिण भारत के निम्न राजनेताओं में से कौन ऐसा है जिसने फिल्मों में अभिनय नहीं किया है?
रामाचंद्रन किए हैं, जयललिता किए थे, रामाराव भी किए थे। सी एन अन्नादुराई जो है यह नहीं किए थे। ऑप्शन आपका 49 का बी है सही जवाब। निम्न में से कौन सा दिवस ऐसा है जो हर वर्ष किसी निश्चित तिथि पर नहीं मनाया जाता है, मतलब इसका डेट फिक्स नहीं रहता है? विश्व पर्यावरण दिवस, ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही जवाब है। पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? ऑप्शन ए डगलस एंजलबर्ट ने। दूरदर्शन चैनल की विशिष्टता है ऑप्शन ए प्रेषित संकेत की आवृत्ति हो जाएगा सही जवाब। निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? न्यूट्रॉन का होता है, सी राइट आंसर। कह रहा है कि जो ठोस उच्च ताप पर विद्युत का वहन करते हैं परंतु न्यून ताप पर नहीं, वे कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? ऑप्शन नंबर सी अर्धचालक कहलाते हैं। सोडियम कार्बोनेट सामान्यतः जाना जाता है option number B right answer soda से, सोडा के नाम से आप इसे जानते हो। जल का घनत्व तो बताइए, वन ग्राम बाय सीसी है या बिल्कुल सही है? नंबर 56 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा सही जवाब। देखिए जल का जो घनत्व अधिकतम होता है ना, एक ग्राम सी का मतलब होता है क्यूबिक और एक सी का मतलब होता है सेंटीमीटर, ठीक है, जो कि 3.98 डिग्री सेंटीग्रेड पर होता है, ठीक है। जमने पर जल का घनत्व कम हो जाता है और इसका आयतन जो है ये बढ़ जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपको 56 का भी ध्यान रख लेना है, यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग 4 डिग्री आपका सही जवाब है। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में परिवर्तन निहित है, ऑप्शन नंबर सी सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में। किसी द्रव में एक कोलाइडी तंत्र एक द्रव में परिक्षेपित करने पर कहलाता है, option number B right answer emulsion कहलाता है। जब कोई बंदूक चलाई जाती है तब वह गोली पर अग्रदेशिक बल लगाती है। गोली भी बंदूक पर समान तथा विपरीत प्रतिक्रिया बल लगाती है। इस घटना की व्याख्या किस सिद्धांत से की जाती है बताएँ? ऑप्शन नंबर ये गति के तृतीय नियम से होता है। ट्रिप्स करार 1994 के अनुसार विशिष्ट स्वरूप या फिर कहिए गुणता प्रतिष्ठा वाले क्षेत्र से निकलने वाली कोई वस्तु आईपीआर के अंतर्गत सुरक्षित रह जाती है या फिर बचाई जाती है किस रूप में?
Option number D GI यानी कि भौगोलिक संकेतक के रूप में बचाया जाता है। निम्न में से किस फसल की खेती भारत के माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्दिष्ट निषिद्ध है, मतलब रोक लगाया जा चुका है? खेसारी यानी कि लैथाइरस का खेती नहीं होना होता है। हिमनद का पिघलना सागर का जल स्तर बढ़ने से जुड़ी हुई एक सामान्य घटना है। हिमनद अधिकतर पाए जाते हैं ऑप्शन नंबर डी उत्तरी ध्रुव में। आनंदवन स्थापित करने के लिए कौन विख्यात है? Baba Amte, option C right answer. अधिकतम ऊंचाई वाला असैनिक विमानपत्तन है चीन में, ऑप्शन डी राइट आंसर। किसी देश का विकास सामान्यतः निर्धारित किया जा सकता है। देखिए, किसी देश का विकास पूछा ना, सामान्यतः निर्धारित कैसे? उसकी प्रति व्यक्ति आय से, उसके औसत साक्षरता स्तर से, उनके लोगों के स्वास्थ्य स्तर से। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर उपरोक्त सभी से हो जाएगा। भारतीय अर्थतंत्र को मोटे तौर पर आर्थिक क्रियाकलापों में कार्यरता के आधार पर तीन सेक्टर में विभाजित किया गया है। पहला है एक शिक्षक, फिर है वकील और आपका हजाम का कार्य, जिसे परिभाषित किया जा सकता है। किस सेक्टर के अंतर्गत आप इसे रखेंगे? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तृतीय सेक्टर में आता है। अर्धरोजगारी की समस्या कृषि क्षेत्र में पाई जाती है। इसे सही ढंग से परिभाषित किया जा सकता है जब लोग कार्य करना नहीं चाहते हैं। Option A right answer. P M two point five दर्शाने वाली वायु की गुणता अधिक खतरनाक होती है वृद्ध पुरुष और महिलाओं के लिए, मतलब, मतलब एजेड लोगों के लिए। एकमात्र अम्ल जो स्वर्ण को घोलता है, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा बी राइट आंसर, एक्वारेजिया। भारतीय संविधान का अभिरक्षक कौन है? ऑप्शन नंबर बी भारत का मुख्य न्यायाधीश होते हैं। पाइप्ड प्राकृतिक गैस पीएनजी का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी पकाने यानी कि भोजन पकाने के लिए किया जाता है। बताइए कि बल को परिभाषित करने वाला नियम कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा न्यूटन, न्यूटन का पहला गति नियम सही जवाब। रॉलेट एक्ट 1919 किसके काल में लागू किया गया था बताएँ? Option number A Lord Chelmsford के टाइम में आया था।
पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? आंध्र प्रदेश और Rajasthan. A right answer. Bharat सरकार का प्रथम न्याय अधिकारी कौन है? ऑप्शन सी, भारत का महान्यायवादी होता है। स्वर्ण मुख्यतः संबंधित होता है। ऑप्शन नंबर सी, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से। द्विपक्षीय एकाधिकार किस बाजार स्थिति को दर्शाता है? एक विक्रेता और एक क्रेता के रूप में। ऑप्शन डी सही जवाब। कौन सा अर्थशास्त्री यह मानता था कि बेरोजगारी असंभव है और यह किसी भी उतार चढ़ाव का सामना करने के लिए बाजार तंत्र की एक अंतर्निर्मित नियामक प्रणाली होती है? तो यह मानना था option number C, J B Soy का। प्राचीन भारतीय इतिहास में प्राचीन भारत के किस काल को स्वर्ण युग कहते हैं? गुप्त वंश के शासन काल को कहते हैं। बी राइट आंसर है। राज्य का एक अनिवार्य तत्व निम्न में से कौन सा है? तो यह प्रभुसत्ता, शासन यानी कि सरकार, राज्य क्षेत्र, यह सभी है, इसीलिए ऑप्शन डी आपको टिक करना है। चौवालीसवें संशोधन के अंतर्गत कौन सा विधिक अधिकार बनाया गया बताएं? 81 का आपका बी, संपत्ति का अधिकार हो जाएगा राइट आंसर। पश्चिमी हवाएं बहती है भूमध्य रेखा से 30 से 60 डिग्री उत्तर और दक्षिण अक्षांश के बीच में। किसने कहा था सत्य परम तत्व है और वह ईश्वर है? महात्मा गांधी के द्वारा कही गई थी यह बात। जबड़ाबंदी अर्थात मुंह खोलने में कठिनाई का लक्षण है टिटनेस का। ऑप्शन बी सही जवाब। नौजवान भारत सभा किसने स्थापित किया था? Option number C Sardar Bhagat Singh के द्वारा किया गया था। 1921 में नरेंद्र मंडल या चैम्बर ऑफ प्रिंसेस किसके द्वारा आरंभ किया गया था? ड्यूक ऑफ कैनॉट के द्वारा। 86 का ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी राइट आंसर। बुद्ध, धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। Option A right answer, Triratna कहलाते हैं। लिच्छवी दौहित्र किसे कहते हैं? समुद्रगुप्त को। D right answer. किस पर्वतीय स्थल को सतपुड़ा की रानी कहते हैं? पचमढ़ी को, जो कि मध्य प्रदेश में है। आपका 89 का ए सही जवाब। कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को मथुरा और वाराणसी के रास्ते से जोड़ता है? Option B right answer, N H two सही जवाब। पृथ्वी की भूमध्य रेखीय परिधि लगभग कितनी है? लगभग चालीस हजार किलोमीटर। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर। हृदयघात का कारण क्या होता है?
ऑप्शन नंबर बी, कोलेस्ट्रॉल के वजह से। निम्न मानव निर्मित विपदाओं में कौन सी सामाजिक रूप से प्रेरित है? खारे जल का अंतर्वेद, ऑप्शन सी, ऑप्शन आपका 93 का गृहदाग होगा, खारे जल का अंतर्वेद कुछ और होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी सही जवाब है। निम्न मानव निर्मित विपदाओं में कौन सी सामाजिक रूप से प्रेरित है पूछेगा तो गृहदाह आपको बताना है, सी राइट आंसर। भारत के संविधान को अपनाए जाने के बाद पहला संशोधन कब किया गया था? उन्नीस सौ इक्यावन, nineteen fifty one, D right answer. Radio संचार में प्रेषण एंटेना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं आयन मंडल पर, ऑप्शन सी राइट आंसर. 96 को खुद से सॉल्व करिएगा, ऑप्शन यहाँ पर बी आएगा, 10 दिन, राइट आंसर। 97 को सॉल्व करिएगा, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर 35% आ जाएगा। 97 के बाद 8 पर आ जाइए, 98 को सॉल्व करिएगा, ऑप्शन बी आएगा सही जवाब। 99 को सॉल्व करने पर बी आएगा। 100 को सॉल्व करेंगे तो 0% राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट है सेट नंबर 13। आइए 13 को भी देखते हैं। जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया होगा, समझ गए होंगे आप लोग इतना लंबा क्लास का क्या रीजन है, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान दिया था? शैव धर्म, धर्म को, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। दो सेट का क्या रीजन है लास्ट में इसके बारे में बात करेंगे। आर्थिक सिद्धांत क्या है? प्रस्थापना, ऑप्शन बी राइट आंसर। मनुष्य की ध्वनि यानी कि शोर की सामान्य एवं अधिकतम सहिष्णु सीमा कितनी होती है? 60 से 80 डेसिबल, बी राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सी पंचवर्षीय योजना सही नहीं है बताएं? चौथा वाला 66 से 71 आपका हो जाएगा, सही नहीं है, गलत है, ठीक है। चौथा पंचवर्षीय योजना का समय ना 69 से 74 तक रहा था, ठीक है, और योजना अवकाश 66 से 69 तक था। अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत किसका बुनियादी सिद्धांत है? राजकोषीय अर्थशास्त्र का, सी राइट आंसर। भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? 1950, ए राइट आंसर। सन 1936 में भारतीय नागरिक स्वतंत्रता संघ की स्थापना किसने किया था?
Pandit Jawaharlal Nehru, option C right answer. 1936 में भारतीय नागरिक स्वतंत्रता संघ की स्थापना किए थे नेहरू जी ने। मार्क्स के अनुसार मूल्य का स्रोत क्या है? श्रम, ऑप्शन सी राइट आंसर। भारत में बाहरी आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके अंतर्गत की जाती है? ऑप्शन ए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत होता है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम का प्रारंभ किस वर्ष किया गया? वर्ष उन्नीस सौ बावन में, बी राइट आंसर। बताएं कि 1923 में नागपुर में कौन सा सत्याग्रह हुआ था? ऑप्शन डी ध्वज सत्याग्रह हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है बताएं? दिगंबर, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर। बौद्ध धर्म से नहीं है यह, आपको समझना है यहाँ पर क्या। दिगंबर ना जैन धर्म के दो संप्रदाय में से एक है, दूसरा था श्वेतांबर और एक था दिगंबर। जिस समय दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी बनी उस समय वायसराय का नाम बताएं कौन था? Option number C Lord Hardinge. भारतीय विशेष आर्थिक क्षेत्र जिसे एस ई जेड के नाम से जानते हो, नियम संशोधन किस वर्ष में हुआ था? वर्ष 2006, ऑप्शन डी सही जवाब। निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय की स्थापना पहले की गई थी? इनमें से बॉम्बे यूनिवर्सिटी आपको बताना है, ठीक है। सबसे पहले बॉम्बे विश्वविद्यालय का अठारह सौ सत्तावन में, बनारस हिंदू का पूछेगा 1916 में, इलाहाबाद का पूछता है तो अठारह सौ सतासी बताइएगा, अलीगढ़ का पूछेगा तो अठारह सौ पचहत्तर। बॉम्बे का आपने समझ लिया ना, अठारह सौ सत्तावन में, और बनारस हिंदू का पूछेगा तो 1916 में स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योसोमाइट बताएं कि क्या होता है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी बता देना है। ये क्या होता है? झरना है, ठीक है। कैलिफोर्निया में ना ये एक कहिए कि झरना है, ऑप्शन सी राइट आंसर। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट किस वर्ष छोड़ा गया था? ऑप्शन बी 1975 में। तट आरक्षित इस्पात संयंत्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर सी विशाखापट्टनम में। निम्नलिखित में से कौन से दो शहर उत्तर दक्षिण कॉरिडोर से जुड़े हुए हैं? ऑप्शन नंबर ए श्रीनगर और कन्याकुमारी सही जवाब। भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषकों को क्या कहते हैं? निक्षालय, निक्षालक कहा जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर। फेफड़े कहाँ स्थित होते हैं?
फुसफुस वार्णीय फुसफुसावरणीय गुहिका में होता है, फेफड़े स्थित होता है, मतलब ये रहता है, ध्यान रखिएगा। नवजात बच्चों के लिए सबसे आदर्श भोजन निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन डी दूध। अनुलेखन का अर्थ किसका संश्लेषण है? ऑप्शन सी डीएनए का। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल किसकी कोशिकाओं में कोशिकाओं से स्रावित होता है? पेट। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर। पायसीकरण बताएं क्या होता है? ऑप्शन ए वसा को छोटी छोटी गोलिकाओं में भंजित करना होता है। वर्गीकरण विज्ञान किससे संबंधित विज्ञान है? ऑप्शन नंबर सी वर्गीकरण से। निम्नलिखित में से क्या न्यूटन के रंग चक्रिका परीक्षण की कार्य प्रणाली के लिए उत्तरदायी है? दृष्टि के स्थायित्व हो जाएगा ऑप्शन आपका 27 का सी राइट आंसर। बीमा M L T minus two जो है किसके अनुरूप है? बल का। ऑप्शन ए आपका सही जवाब हो जाएगा। विकिरण के प्रमात्रा सिद्धांत के संस्थापक बताएं कौन थे? ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है, यहाँ पर प्लैंक राइट आंसर हो जाएगा। संचार में प्रयुक्त फाइबर ऑप्टिकल केबल किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो प्रकाश के समग्र आंतरिक परावर्तन आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करती है fibre optical cable. Murray school of engineering में निर्मित प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का नाम बताएं। E N I A C, option C आपका सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सा शहर दो महाद्वीप में फैला हुआ है बताएं। 32 का right answer option number B हो जाएगा, इस्तांबुल। अधिकांश क्रस्टेशिया का बाहरी त्वचा किस कार्बोहाइड्रेट से बनता है बताएं। काइटिन से। ऑप्शन सी सही जवाब। रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया? परमाणुओं में न्यूक्लियस की मौजूदगी को सिद्ध किया था रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण के द्वारा। जब किसी धातु को लपट कर गर्म किया जाता है तो इलेक्ट्रॉन ऊर्जा को अवशोषित कर लेते हैं और उच्चतर ऊर्जा स्थिति की ओर छलांग लगाते हैं। वे प्रकाश का उत्सर्जन करते हैं जिसे हम किसमें देख सकते हैं? ऑप्शन नंबर सी उत्सर्जन स्पेक्ट्रम में आप इसे देख पाएंगे। रक्तचाप किसका अधिक स्राव होने से बढ़ सकता है? थायरॉक्सिन के। ऑप्शन ए सही जवाब। ग्रीन हाउस गैसों की अवधारणा किसकी थी?
जोसेफ फ्यूरियर, ऑप्शन ए सही जवाब। समुराई योद्धा वर्ग है ऑप्शन सी जापान में। प्रदूषित वातावरण से छोड़े गए विविक्त पदार्थ को प्रायः किस प्रक्रिया के दौरान फिल्टर किया जाता है? छींकने से, ऑप्शन बी राइट आंसर। सारस कहाँ का राज्य पक्षी है? उत्तर प्रदेश का। एक बैटरी परिवर्तित करती है ऑप्शन नंबर बी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। दाओचेंग येडिंग एयरपोर्ट कहाँ पर स्थित है? Option number D right answer कहाँ पर है? तिब्बत में। भारतीय दर्शन शास्त्र का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे पुराना स्रोत है option D Veda right answer. शहीद दिवस कब मनाया जाता है? Option number C right answer 30 जनवरी को। आप लोगों से सवाल पूछा भी गया था ये वाला। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड कंपनी का मुख्य कार्यालय किस स्थान पर है बताएं? Option number B right answer Udaipur बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पशु नमक का सबसे अधिक सेवन करता है? ऑप्शन बी राइट आंसर ऊंट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एयरपोर्ट केवल घरेलू एयरपोर्ट है? एयरपोर्ट गोवा वाला, श्रीनगर, यहाँ पर कोई नहीं है, इनमें से कोई नहीं हो जाएगा। Option number D right answer. Suez नहर भूमध्य सागर को जोड़ती है लाल सागर से। स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने का काम करती है। किस शासक ने विद्वान अमीर खुसरो को संरक्षण दिया था? गयासुद्दीन बलबन ने, बी राइट आंसर। औरंगजेब की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? Ahmednagar, option C right answer. राष्ट्रपति द्वारा संसद के दोनों सदनों के लिए कुल कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? दोनों सदन पूछा ना, तो 12 और 2 हो जाएगा 14, राइट आंसर ए। संविधान की किस धारा के अंतर्गत कोई भी व्यक्ति मूलभूत अधिकारों के हनन का मामला सीधे उच्चतम न्यायालय में उठा सकता है? धारा 32 के तहत, बी राइट आंसर। गांधी जी का दांडी यात्रा निम्न में से किसका उदाहरण है? सविनय अवज्ञा आंदोलन का, डी राइट आंसर। निम्न में अध्यक्षतात्मक यानी कि राष्ट्रपति वाली सरकार किस प्रकार से बनती है? राष्ट्रपति का लोकमत द्वारा चुनाव से, कार्यपालिका तथा विधानमंडल के सदस्यों के बीच कोई दोहरा दबाव नहीं से, और कार्य कार्यकाल का निश्चित अवधि। ऑप्शन नंबर आपका 54 का ना डी राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। निम्न में से बताएं कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? ऐहोल अभिलेख, ऑप्शन डी आपका सही जवाब है। निम्न में से किसने मनसबदारी व्यवस्था का सूत्रपात किया था?
अकबर ने, डी राइट आंसर। सभी प्रकार के उत्पादनों को का बुनियादी उद्देश्य क्या है? ऑप्शन नंबर बी, मानवीय जरूरतों को पूरा करना। 57 का बी राइट आंसर। मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? ऑप्शन नंबर बी, मुद्रा पूर्ति में वृद्धि तथा उत्पादन में ह्रास से होता है मुद्रास्फीति। करेक्ट पाटन एक प्रकार का मूल्य विभेद किस स्तर पर है? 259 का ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आपको बताना होता है, ठीक है। देखिए अर्थशास्त्र के मामले में ना डंपिंग का अर्थ होता है यही, ठीक है, जिसमें कि आप इसे ध्यान रखिएगा, कम मूल्य निर्धारण से होता है, ठीक है, और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर है। बताएं, पूर्ण प्रतिस्पर्धा के अंतर्गत किसी फर्म का संतुलन कब निर्धारित होता है? तो नंबर सिक्सटी का ऑप, नंबर सिक्सटी का आपका हो जाएगा राइट आंसर। सीमांत आय बराबर सीमांत लागत से। बताएं कि कोशिका की खोज की गई थी। ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा रॉबर्ट हुक के द्वारा। ईस्वी अगर पूछेगा तो 1665 आपको बता देना है, ठीक है, 1665 में। 61 का ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। पेनिसिलिन के जैव प्रतिरोधी गुणधर्मों की खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा किया गया था। हाइड्रोफोबिया से संबंधित है रेबीज, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सा जहर है बताएं इन सब में से। 64 का ऑप्शन नंबर आपका सी KCL right answer हो जाएगा। अस्थि सुषुरता इन सब में से किसकी कमी से होता है? कैल्शियम की कमी से, ऑप्शन डी आपका सही जवाब। क्वार्शियोकर बीमारी इन सब में से किसकी कमी के वजह से होता है? प्रोटीन, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति खतरे में नहीं है बताएं? भारतीय तोता नहीं है, ऑप्शन डी आपका राइट आंसर। गिद्ध, साइरस, हिमालय, ये बटेर जो है ये सारे हैं खतरे में। वोल्टमापी यंत्र का उपयोग इन सब में से किसको मापने के लिए किया जाता है? Option number C right answer, विभवांतर को मापने के लिए किया जाता है। रिएक्टर स्केल पर इन सब में से किसकी तीव्रता मापने के लिए उपयोग में लाया जाता है? भूकंप मापने के लिए रिएक्टर स्केल का यूज किया जाता है। उत्तर ध्रुवी ज्योति घटना इन सब में से किसके निकट देखी जा सकती है? ऑप्शन नंबर बी आर्कटिक वृत्त के निकट में। गोबी मरुस्थल है Asia. Option D right answer, Asia में है गोबी। आप कहाँ पर सर्वाधिक टॉर्नाडो देखने की अपेक्षा करते हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका में, डी राइट आंसर। ओरेंगुटेन एक प्रजाति है, ऑप्शन ए राइट आंसर, बंदर का यह प्रजाति होता है। निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नहीं है? Fluorine, option C right answer. Vernier calipers का अल्पतमांक है 0.1 millimetre, option B right answer हो जाएगा। मिर्जा गालिब क्या थे? कवि थे, option A right answer. H T M L में टैग किसमें प्रतिबद्ध कुंजी शब्दों के बने होते हैं? कोणीय कोष्टक के, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर। कौन सा मुद्रक एक से अधिक संप्रतिक एक साथ मुद्रित नहीं कर सकता? डेजी व्हील, ऑप्शन नंबर आपका डेजी और व्हील हो जाएगा, बी राइट आंसर। भारतीय कानून के अनुसार किसी अपराधी को किसी किशोर के रूप में परिभाषित किया जा सकता है अगर वो 18 वर्ष से कम होता है तो ए राइट आंसर। किसी अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में उसके गलन बिंदु से कम ताप तक गर्म करने को क्या कहते हैं? निस्तापन, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक होता है बताएं? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ्लोरीन सही जवाब। उस यौगिक को चिन्हित करिए जिसमें आयनीय सहसंयोजन तथा उपसहसंयोजन आबंध होता है। 82 का ऑप्शन नंबर आपका B right answer, N H four C L हो जाएगा राइट आंसर। ओजोन परत का अवक्षय मुख्यतः किस कारण से होता है बताएं? 83 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए सही जवाब, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की वजह से होता है। यहाँ पर मैच करिए किसके वजह से क्या होता है। 84 का राइट आंसर यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले ऑप्शन सी दिख रहा है, ए का टू बैक्टीरियम के लिए तपेदिक आपको बताना है, फंगस के लिए आपको बताना होता है क्या, दाद हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट है आपका प्रोटोज प्रोटोजो प्रोटोजोअन जो है इसके लिए आपको बताना है कालाजर, और आपका वायरस के लिए बता देना है क्या, इन्फ्लुएंजा हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। डी का आपका थ्री इस तरह से 84 का ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल right answer. Next question number 85 है, पदार्थ की तरंग किस प्रकार की होती है? Option number B right answer, de Broglie तरंग होता है। ऑप्शन नंबर 85 का बी सही जवाब है। जब दूध को प्रबल ढंग से मथा जाता है तो उसमें से क्रीम किस कारण से अलग हो जाती है बताएं? अपकेंद्रीय बल की वजह से, ऑप्शन ए आपका सही जवाब। गैस तापमापी द्रव तापमापियों की तुलना में ज़्यादा संवेदी होते हैं क्योंकि गैस क्योंकि गैस का प्रसार गुणांक अधिक होता है। बी हो जाएगा राइट आंसर। निम्न में से क्या प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन का परिणाम नहीं है बताएं?
सूर्य का सूर्यास्त के समय लाल दिखाई देना होता है, अपवर्तन का ये परिणाम नहीं होता है, याद रखिएगा। भारत में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए राइट आंसर 18 दिसंबर को। निम्न में से कौन सी सूची सूची दूसरे के साथ गलत दर्शाई गई है बताएं। देखिए, केंद्रीय खनन व ईंधन अनुसंधान धनबाद, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान रुड़की में है, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान भी जोधपुर में है, केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान दिया हुआ है कानपुर, यह आपका गलत दिया हुआ है, ऑप्शन डी को टिक करिएगा। सूची एक को सूची दूसरे के साथ मैच करके जोड़ा बनाइए। यहाँ पे लंदन के लिए आपको ट्राफलगर स्क्वायर आपको बता देना है, ठीक है। वेटिकन सिटी के लिए सेंट पीटर्स स्क्वायर बताइएगा। मॉस्को के लिए ना रेड स्क्वायर और न्यूयॉर्क के लिए टाइम स्क्वायर। यहाँ पे आपका राइट आंसर इस तरह से हो जाएगा। हड़प्पा की सभ्यता के बारे में निम्न में से कौन सा युक्ति यहाँ पर कह रहा है कि सही दिया हुआ है? कह रहे उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस फिल्म पर, किस फिल्म में प्राण ने एक खलनायक के बजाय एक चरित्र अभिनेता अभिनेता की भूमिका निभाई थी? जंजीर में। Option C right answer. वर्षा जल के संचय का मुख्य लाभ क्या है बताएं? ऑप्शन बी भूमिगत पानी का पुनर्भरण करना, बी राइट आंसर। निजी कंप्यूटर की कार्य क्षमता समाप्त हो जाने पर उत्पन्न कचरे को क्या कहते हैं? Option A right answer, ई कचरा कहा जाता है। 96 को सॉल्व करना है आपको खुद से, बताइए क्या होगा इसका right answer. Option number C आ जाएगा 120 सही जवाब। 97 का आंसर देख लीजिए, ऑप्शन नंबर यहाँ भी सी बयालीस परसेंट। नाइन्टी एट को सॉल्व करिएगा, ए आ जाएगा दो सौ बिरानवे दशमलव पाँच। नाइन्टी नाइन को सॉल्व करिएगा, अठारह रुपये बी आंसर, और वन हंड्रेड को सॉल्व करने पर ऑप्शन सी पंद्रह परसेंट हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट वाले प्रैक्टिस सेट में जो कि सेट नंबर फोर्टीन रहेगा, मिलेंगे फोर्टीन के साथ। आज के इस क्लास में आपने ट्वेल्व और थर्टीन दोनों को देखा, जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया था। इस वाले प्रैक्टिस सेट में स्पार्क का जो भी क्लास चल रहा है, ध्यान रखिएगा इसमें टोटल 53 सेट्स दिया हुआ था, है ना। 53 सेट्स में से बस अभी तक 13 सेट कंप्लीट हुआ है, 40 अभी बचा हुआ है, ठीक है। 40 प्रैक्टिस सेट है, इसे जल्द से जल्द आपको कवर करना पड़ेगा। इसके अलावे भी और सारा काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट होगा, काफ़ी सारा क्लास स्पेशल रहेगा जो बिहार दरोगा को लेकर आएगा। इसी के लिए आज के इस क्लास में दो प्रैक्टिस सेट लिया गया, फटाफट बताने की कोशिश की गई।
क्या आप लोग दो प्रैक्टिस सेट देखना चाहेंगे एक साथ? अगर हाँ तो कमेंट करिएगा। अगर एक्सप्लेनेशन भी चाहिए तो एक्सप्लेनेशन देने की वजह से क्लास थोड़ा लंबा होगा, अगर एक्सप्लेनेशन चाहिए उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं, अच्छे से एक्सप्लेन करके भी बता दिया जाएगा। या फिर इसी तरीके से क्लास चाहिए बता सकते हैं। एक प्रैक्टिस सेट चाहिए तो वह भी बताइएगा, पचास दिन तक और चालीस दिन तक चलते रहेगा। अगर दो या तीन सेट पर डे देख लेते हैं कि क्लास में, तो बीस से पच्चीस दिनों में मानिए कि आपका बिहार दरोगा का यह वाला सेट खत्म हो जाएगा, दूसरा सेट भी फिर चलेगा। आप लोग कमेंट करके बताएंगे कैसा ठीक रहेगा, मेरे हिसाब से रखना होगा तो कोई बात नहीं, कमेंट नहीं भी करेंगे चलेगा, जो बेहतर होगा आप लोगों के लिए वो आप लोगों को क्लास दे दिया जाएगा। अगर अपना कुछ इच्छा कुछ विश हो बताना हो कमेंट करिए, आपके कमेंट को देखा जाएगा, उसी तरीके से कोशिश की जाएगी क्लास को आगे कंटिन्यू करने का।